जय हिंद दोस्तों 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय डिक्टेशन स्टार्ट। पिछले कुछ दिनों से देश के कई राज्यों में हो रही भारी बारिश से हालात बिगड़ गए हैं। ज़्यादातर जगहों पर बाढ़ आ गई है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात से लेकर आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र तक में स्थिति भयावह है। लाखों लोग बेघर हो गए हैं। हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड जैसे पहाड़ी राज्यों में तो मूसलाधार बारिश और बादल फटने की घटनाओं ने मुश्किलें और बढ़ा दी हैं। पहाड़ धंसने, चट्टानें गिरने, पुल ढह जाने और मलबे से रास्ते अवरुद्ध होने से संकट गहरा गया है। हिमाचल प्रदेश में इस साल जून से लेकर अब तक करीब 500 लोग वर्षा जनित हादसों में मारे जा चुके हैं। उत्तराखंड में भी हालात इससे अलग नहीं हैं। नदियां पूरे उफान पर हैं। ग्रामीण हलकों में स्थिति ज़्यादा विकट इसलिए है कि वहां ऐसी प्राकृतिक आपदाओं से पैदा होने वाले हालात से निपटने के पर्याप्त इंतजाम भी नहीं होते। ग्रामीण इलाकों में नुकसान कहीं ज़्यादा बड़ा होता है। खेत डूब जाते हैं, फसलें चौपट हो जाती है, बड़ी संख्या में मवेशी बह जाते हैं और बिजली गिरने जैसी घटनाओं में लोग भी मारे जाते हैं। ऐसा कमाबेश हर साल देखने को मिलता रहता है। मौसम विभाग का कहना है कि करीब 120 साल बाद इस बार वर्षा चक्र में अप्रत्याशित बदलाव आया है। कहीं तो बहुत ज़्यादा पानी पड़ गया और कहीं बिल्कुल भी नहीं।
इसका असर यह हुआ कि गंगा के चार बड़े मैदानी इलाकों उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में एक जून से 20 अगस्त तक सबसे कम बारिश हुई और इन राज्यों के बड़े हिस्से में सूखे के हालात बन गए हैं। लेकिन जहां बारिश हुई वहां रिकॉर्ड तोड़ पानी पड़ा। आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश के बड़े हिस्से में खूब बारिश हो रही है। ओडिशा के भी कई जिले बारिश और बाढ़ की मार झेल रहे हैं। दरअसल ओडिशा और आंध्र प्रदेश बंगाल की खाड़ी से सटे हैं, इसलिए समुद्र में कम दबाव का क्षेत्र बनते ही बारिश कहर बरपाती है। इसी तरह हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बादल फटने और भारी बारिश का कारण कहीं ना कहीं हिमालय क्षेत्र में आ रहे बदलाव भी माने जा रहे हैं। इसमें संदेह नहीं कि मौसम संबंधी गतिविधियों में आ रहे बदलाव का बड़ा कारण जलवायु संकट है और ऐसा सिर्फ भारत या एशियाई क्षेत्र में ही नहीं, बल्कि पूरी धरती पर देखने को मिल रहा है। इसलिए जब तक हम जलवायु संकट से निपटने के उपायों पर ध्यान केंद्रित नहीं करेंगे, तब तक इससे निजात मिलना संभव नहीं है। स्टॉप। दोस्तों, आपको हमारी डिक्टेशन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर दें। दोस्तों, अगर आप इसका पीडीएफ फाइल चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप और What's App Group से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।